हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल सक्सेना सिपी आदव पे दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा यदि दोस्तों आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे होंगे तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों जिससे हमें मोटिवेशन मिलता रहे तो दोस्तों जादान बात करते हुए हम लोग आते हैं अपने टॉपिक क्यूर कि दोस्तों आज की वीडियो में जो हम लोग बात करेंगे वो बहुत ही इंपोर्टेंट क्वेस्चन्स हैं और आपका जो पहला क्वेस्चन है दोस्तों कि सिच्छा को किस सिच्छी में सामिल किया जा सकता है किस में दोस्तों सिच्छा को किस सुची में सामिल किया जा सकता है तो दोस्तों धियान रखिएगा समवर्ती सुची में किस में दोस्तों आपका समवर्ती सुची में अगरा केशन है दोस्तों कि बाबर नामा बाबर दरा लिखित एक दोस्तों ध्यान रखेगा बाबर नामा जो बाबर दरा लिखी तो एक आत्मकता है दोस्तों उसनोंने खुद के बारे में अपना लिखा था अगर केशन है दोस्तों कि मैं एक मुठी भर बाजरे के लिए मैंने एक मुठी भर भाजरे के लिए हिंदुस्तान का सामराज लगभग हो दिया था यह सब्द सेरसाहने कहे थे दोस्तों ध्यान रखेगा यह सब्द सेरसाहने कब कहा था दोस्तों कि माल देव से युद्ध करने के बाद अगला केशन है दोस्तों इबादत खाना का निर्मार कराया था दोस्तों ध्यान रखेगा इबादत खाना का निर्मार किसने कराया था दोस्तों आप तो ध्यान रखेगा अकबर ने कराया था किसने कराया था दोस्तों आपका अकबर ने इबादत खाना का निर्माड कराया था अगला केशन ने दोस्तों कि मराठों का सरवाधिक उत्थान दोस्तों ध्यान रखेगा मराठों का सरवाधिक उत्थान सीवा जी के काल में हुआ था क्योंकि दोस्तों सीवा जी नहीं मराठा समराज की स्थापना की हुई थी दोस्तों अगला केशन है दोस्तों कि विले निती का संबंद है तो दोस्तों ध्यान रखेगा विले निती का संबंद आपका डलहौजी था जोनोंने राज हडपने की निती अपनाई थी दोस्तों फूट डालो राज करो अगला केशन है दोस्तों कि संसद से तातपर है तो दोस्तों ध्यान रखिएगा संसद का तातपर की से होता है दोस्तों आपका भारत के राष्टपती को लोगसभा के सदस्यों की न्यूकती वह पदचियूती करने का जो अधिकार है भारत के राष्टपती को नहीं है दोस्तों अगला केशन है दोस्तों कि भारत का प्रथम नागरिक होता है तो दोस्तों ध्यान रखिएगा भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है दोस्तों राष्ट्रपती होता है क्या दोस्तों आपका राष्ट्रपती होता है अगला question है दोस्तों कि सर्दियों में अंटार्क टिका में अंधेरा रहता है दोस्तों ध्यान रखेगा सर्दियों में अंटार्क टिका में अंधेरा कब तक रहता है दोस्तों 24 गंटे कितने गंटे दोस्तों 24 गंटे अगला question है दोस्तों कि अभीर गुलाल में उड़ता हुआ हलका रंगीन पदारत है दोस्तों ध्यान रखेगा एक questions दूसरी बार आ रहा है आपका कि अभीर गुलाल में उड़ता हुआ हलका रंग जो होता है अब रख होता है क्या होता है आपका अभ्रक होता है ध्यान रखिएगा दोस्तों अगला केशन है दोस्तों कि करनाटक में कैगा में इस्थित है क्या दोस्तों करनाटक में कैगा में इस्थित है दोस्तों ध्यान रखिएगा करनाटक में कैगा में इस्थित क्या है दोस्तों परमाड उर्जा के केंदर क्या दोस्तों परमाड उर्जा के आपके केंदर इस्तित हैं अगला केशन है दोस्तों कि भारत में डाक प्राणाली प्रारम हुई थी क्या दोस्तों भारत में डाक प्रडाली प्रणाव हुई थे दोस्तों तो सन उन्नीस अठारा सो चियाचट में क्या दोस्तों सन अठारा सो चियाचट हिस्वे में अगला केशन है दोस्तों कि इंटरनेट पर प्रयोग किये जाने वाले डब्लू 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 का विश्टारीत है दोस्तों डब्लू से वर्ल्ड डब्लू से वाइड डब्लू से वेब वल्ड वाइड वेब तो कम सह हो जाएगा आपका दोस्तों अप्सन नमबर सह हो जाएगा वर्ल्ड वाइब वेब दोस्तों अगला केशन है दोस्तों कि रैच कहते हैं क्या दोस्तों रैच कहते हैं तो दोस्तों ध्यान रखेगा रैच जो आपका होता है परवतों की स्रेडी को रैच बोला जाता है दोस्तों अग्ला केशन है दोस्तों कि अकबर के दर्बार में प्रमुक संगीतकार थे तो दोस्तों ध्यान रखेगा अकबर के दर्बार में प्रमुक संगीतकार आपका तान सेन थे कौन दोस्तों तान सेन था अगला केशन है दोस्तों कि पानी पत का युद्ध किसके किसके बीच लड़ा गया तो दोस्तों ध्यान रखेगा पानी पत का युद्ध किसके किसके बीच लड़ा गया तो बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच दोस्तों इसमें थोड़ा misunderstanding दिया है कि पानी पत का युद किसके किसके बीच लड़ा गया था प्रथम युद दिती युद दिती युद इसको देना चाहिए था दोस्तों ध्यान लेगा बाबर का बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच आपका लड़ा गया था दोस्तों अगला केशन दोस्तों कि सिराजी दौला तथा क्लाइव के बीच लड़ा गया था दोस्तों ध्यान रखेगा सिराजी दौला और क्लाइव के बकसर का युद्ध पलासी का युद्ध सोरी दोस्तों कौनसा प्लासी का युद्ध लड़ा गया था दोस्तों अगला केशन है दोस्तों कि सहायक संधी प्रणाली का प्रयोग किया किया दोस्तों सहायक संधी प्रणाली का प्रयोग आप लाड वेले जली ने किया था दोस्तों किस ने किया था आपका गुज रात में अगला केशन है दोस्तों कि रबड किस प्रकार के वनों का बिच्छ है क्या दोस्तों रबड किस प्रकार के वनों का बिच्छ है तो दोस्तों ध्यान रखेगा रबड आपका सदा बहारी वन क्या दोस्तों सदा बहार वनों का बिच्छ है दोस्तों अगला केशन दोस्तों कि चिपको अंदोलन संबंदित है तो दोस्तों ध्यान रखेगा चिपको अंदोलन आपको किसे है वनों की रच्छा के लिए क्या दोस्तों चिपको अंदोलन वनों की रच्छा के लिए जला गया था दोस्तों अगला केशन दोस्तों कि वित विधेयक प्रस्तूत किया जाता है क्या दोस्तों वित विधेयक प्रस्तूत किया जाता है दोस्तों ध्यान रखेगा केवल लोक सभा में कहां पर दोस्तों केवल लोक सभा में अगला केशन है दोस्तों कि केंदर सुची का विशाय नहीं है तो दोस्तों ध्यान रखेगा केंदर सुची का विशाय आपका सिच्छा नहीं है दोस्तों अगला केशन है दोस्तों कि राजसभा की सदस्यता के लिए उमेदवार की आयू होनी चाहिए क्या दोसतों, राजय सभा की सदस्यता के लिए उमेदवार किया ये तो दोसतों, ध्यान रखेगा आपका 30 वर्स, कितना दोसतों 30 वर्स होनी चाहिए दोसतों अगरा क्या शुबन दोसतों कि भारत ने अपने मंदली प्रणाली किस देष से लिए है अगला केशन दोस्तों कि राजसभा का सभापती होता है तो दोस्तों दियान रखेगा राजसभा का सभापती है भारत का उप राष्टपती होता है दोस्तों कौन भारत का उप राष्टपती होता है दोस्तों अगला केशन है दोस्तों कि नीम्न में से कौन जोड़ा गलत है क्या दोस्तों नीम्न में से कौन जोड़ा गलत है दोस्तों सहारा का मरुस्थल आपका साउथ अफ्रिका में है यह भी सरही है थार का मरुस्थल दच्छिड अमेरिका में है तो गलत है दोस्तों इसलिए आपका यह आपका गलत है दोस्तों अगला केशन है दोस्तों कि Regulating Act पारित किया गया दोस्तों ध्यान रखेगा Regulating Act आपका 1773 इसमें पारित किया हुआ था दोस्तों कब Regulating Act आपका 1773 इसमें पारित किया गया अगला केशन है दोस्तों कि कंगारू पाय जाते हैं दोस्तों ध्यान रखेगा कंगारू कहां पर आस्ट्रेलिया में पाय जाते हैं दोस्तों आस्ट्रेलिया महादीप में क्योंकि कंगारू का देश आस्ट्रेलिया महादीप अगला केशन है दोस्तों कि भारत पर प्रथम मुस्लिम आकरमण कब हुग सथासे कर रहा था साहा जहां गरOOOO अगला केशन दोष्टों मोहम्मद बिन टुगलक दिल्ली से कहा स्थानीत किया था क्यैं को तो मुहंममद भिन तुगलक ने अपनी राज-द्धानि दिलि से दूज्टों दौलता बात किया था अग्ला hin केशन दोशनों कि काल माक्स कहां का निवासी था तो दोस्तों द्याण रखेगा काल माक्स 1908 इसवी को हुई थी, कब दोस्तों 11 नॉवंबर 1908 इसवी को हुई, अगला केशन है दोस्तों कि राष्टपती राजय सभा में कितने सदस्यों को मनुनित कर सकता है, क्या दोस्तों राष्टपती राजय सभा में कितने सदस्यों को मनुनित कर सकता है, तो दोस्तों ध्यान र व्लासटारा होती है कि अधो teil पुद्फ और अधोनेकिन कालता है दोस्तों तो रस्ट्रपति थो दोस्तों यहीं पर हम लोग वीडियो की समाप्ति करते हैं दोस्तों आप लोगों को हमारे वीडियो कैसे लग रहे कमेंड करके दोस्तों आप लोग जरूर बताईएगा और दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कियो हैं तो चैनल को सबस्क्राइब और लाइक दोस्तों जरूर किरिए फिर मिलेंगे हमलों अगले वीडियो में तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भा वंदे माद दिरम